आर्तमाता की जे हो वंदे मात्रम बाहिन्रेंद्र मोधी इन्नाबार अधुराम एगवार आर्तमाता की जे हो दोस्तों नमस्कार इंडिया मिट्टीवी में आपका स्वागत मैं मन्जीश सी आज लाइव इसली हुए हैं कि हमारी 40 सालों की पराणी मांग रावला सिरोजी रोड के लिए निर्मान के लिए दो दिन रोज पहले एक केंद्री मंत्री अर्जुन जी मेगवाल जी जिनके नेतरतों में इसकी छड़का निर्मान होना निश्चित पाया है क्योंकि मैं इसलिए बता रहा हूँ कि कल राजस्तान गोवर्मेंट ने बज़ड पास किया है उसमें इसका जिकर नहीं आया लेकिन एक दिन पहले केंद्री मंत्री अर्जुनी मेगवाल जी का एक पतर मिला है मीडिया के मुताबिक मैं आपको बताना चाहूँगी एक 21 किलोमेटर मातर शड़क जिसके निर्मान के लिए 8 क्रोड 84 लाख रुपे का बज़ड पास हुआ है जल्द बनने जा रही है उसके बीच हमारे भाजपा की दिगिज नेता इलाके की जनता बहुत खुश है इसलिवात को लेकर कि ये शड़क शतिगरस थी जिसको लेकर बहुत घंभीर मुद्दे हैं उनसे भी बाचित करेंगे हमारे बीच बिकर सिंग जी सुभाज जी परज अब ढूंडा है कि इस रोड का निर्मान उनके नेतरतों में होना अच्छा पाया गया हमारे बीच हैं आप बातचित करेंगे विकर सिंग जी से कि आज क्या आप संदेश लेके आए हो और क्या आप कहना चाते हो विकर सिंग जी हमारे चैनल में आपका स्वागता जी बारत गाम के लोग में खुशी की लहर जागी है कि 40 साल पहले का इसमें शड़क में निर्मान हुआ था रोजडी रावडा से जो शती ग्रस तो चुकी थी और शड़क में खड़े नहीं थे खड़ों में शड़क थी और आज तक किसी ने नहीं सुनी तो हमने जैसे ही प्रयास कि हमारे माननिया केंद्रिया मंत्री अर्जुनराम जी मेगवाल साफ से हम बार-बार मिलते रहे उन्हें अगवत कुरवाते रहे वो पिछले दिनों यहां आये भी थे मंत्री जी दोरे पे उस टेम भी हमने उसके बाद में हम मैं और अंग्रेज और सुबाद जी परजापात द्वाली के दिन हम बीकानेरवी गए थे उनसे मिलना हुआ था हमारा उस टेम भी हमने याद दिलवाया था तो हमारी आसा यह आज पूरी हुई है हमें खुशी की लहर है बाजपा में बहुत अच्छा संदेश जाएगा ग्रामिनों में बहुत अच्छा संदेश जाएगा हमारे पूरे इलाके के ग्रामिन है जो खुशी की लहर के अंदर है तो बहुत अच्छी बात है इन्होंने कहीं कि खुशी की लहर है मैं सुभाजी से बात सी करूँगा सुभाजी क्या 140 दिन के उपर होगे धरनासल पे बैठे ग्रामिन लोग इसे संगर समिती बैठी है तो तो क्या आप उनको उठाने में काम जाब हो पाओगे क्या वो संतोृष्ट इस पौह पर यह क्या दो आदमी हैं जो इस दरने को ऐसा रूप दे रहे हैं भी कोई सुना ही नहीं कर रहा है लेकिन सरकारों सभी सुन रही है राजया सरकार नहीं सुन रही है उसका हमार पता नहीं है लेकिन सेंटर सरकार द्वारा जो बादे की हुए है आज 40 साल से जो सड़क नहीं उसको सड़को दे रहे थे आज खुद उन्होंने 8.9 कोड रुपे लगए लगए रोड के लिए दे दिये और परियास रहत रहे गी 9 PSD तक इसको डबल डबल रोड ये डवाइडर रोड के ल देखो बात उठने की नहीं है बात संतोष्ट करने की है क्या महीराम से बातसीद करेंगे महीराम जी आज आप उनके पास जाओ चंद आदमी जाओ तो वो क्या ऐसा प्रयास हो सकता है कि वो उठ जाए धरने को स्थागित कर दें तो एक अच्छा संदेश जाएगा इसके ब से पार्टी की तरफ से पहले तो मैं सबसे पहले दन्यवाद देता हूं मंत्री जी महोदेगा जो रावला से रोजरी तक 21 किलोमेटर की शड़क दी है इसके लिए बहुत बहुत दन्यवाद सभी आमचाहित नो पेस्टी की तरफ से जो आज कैतरी हुए है बाकि जो आप ब अभी बताया विकर सिंग जी ने घड़ों में शड़क है तो ये एक जाननी हमला भी हो सकता है किसी के साथ क्योंकि ये हादसा भी हो सकता है ये शड़क बहुत खंबीर मुद्दा अंगरेज सिंग जी क्या लग रहा है कि आज मंत्री जी ने एक तोफा दिया है नो मैं दन्यवाद करूँगा परदान मंत्री नरेंदर मोदी जी का जिनोंने परदान मंत्री ग्रामिन सडक योजना में इस रोड का निर्मान के लिए अपनी अनुमती दे दिये उससे दन्यवाद करूँगा ग्रामिन विकास मंत्री गिरीराज सिंग जी का और मानी अर्जु हमने बार-बार उनको यह बात रखा कि यह रोड खस्ता हालत में है तो मानिय मंत्री जी ने इस संदेश को उपर तक लेके गए और इस रोड को सभीकर्ट कराया मैं बहुत बहुत धन्यवाद करना चाहता हूं अरजुन मेगवाल जी का जिन्होंने इस इलाके की सबसे बड़ आपने अच्छा किया कारे आप देखते रहे हैं इंडिया में टीवी जाहिंद जाए भारत